कॉंग्रिस के वरिष्ट नेताव शिलाई से विधायक हर्षवर्धन चुहान ने कहा है कि कॉंग्रिस सरकार के लोग प्रिय फैसले बीजेपी नेताओं को रास नहीं आ रही हैं। पर युवाओं के साथ खिलवाड हो रहा था। काम आलोशना करना है और जो फैसले हुए है इत्यासिक फैसला है। हमीरपूर में बहुत लंबे अर्से से कई वर्षों से पेपर भिक रहे थे पेपर लीक हो रहे थे। हमारे मुख्यमंद्री जी ने जो है जो उनको शिकायते प्राप्त होई उन्होंने सी आईडी को ये जिम्मेवारी सौंपी और उन्होंने रंगे हातों जो है वो पेपर बेचने वालों को पकड़ा है आज वो जेल के सलाकों के पीछे हैं। और उनके पास जो है जो आने वाले समय में कुछ और केटेगरी के भी एक्जाम होने थे उनके पेपर भी बेचे जाने थे। तो एक बड़ा अच्छा कदम है, अतियासी कदम है और हमीरपूर बोर्ड को फंक्शिनिंग को अब हमीरपूर बोर्ड में से कुछ लोगों को और्रेस्ट किया गया है और अपता नहीं कितने रोगा इंवाल्ग होंगे, कितने उचदीकारी में इंवाल्ड होंगे यो यह एक प्यासि फैसला है हंar看到 कारेकाल है कोई यह मेने का कारेकाल थोड़ी है वो तो हमर पर 5 साल का समय है और हमने जो वाइदे किये हिमाचिल अडर्शल प्रदेश की है और फूरे कियजा श्रणीमात तरीके से पूरे किये जाएन गी हमारी हमारी फुल cabinet मनेगी उस दिन जो OPS है old pension scheme है जो हमने हिमाचल के करणचारियों से वाइदा कि हो first day उसको लागू किया जाएगा और बहुत सारी schemes हैं जो हमारे वाइदे हैं हम उन पे हमने officers को direction दी है मुख्यमंतरी ने direction दी है उस पे financial implication कितना होगा किस से उनको implement किया जाएगा वो department से उस पे विचार दिन कर रहे हैं और समय समय पर जो है वो cabinet के समक्ष और मुख्यमंतरी के समक्ष वो लाए जाए उसका data जो इतियार किया जा रहा है हर्षवर्धुन छुहांने कहा कि पुर्वसरकार ने कुछ संसान एक-एक कमरों में तो कुछ संसान गवशाला के भी तर भी खोल दिये आशीश सभी संसान राजनेतीग लाप उठाने के लिए पुर्वसरकार ने जिनका अब मौझूदा सरकार और रिवियू कर रही है और जरूरत पड़ी तो आवशक तानुसार कुछ संसानों को खोला भी जाएगा। करवादी को अपने कारेकाल के दौरान पूरा करेगी। और कई इंस्ट्यूशन्स तो एक कमरे में खोल दिये, कई इंस्ट्यूशन्स गवशाला में खोल दिये, और कोई स्टाफ का प्रवधार नहीं किया गया। उसे हुआ ये कि जो नए संस्तान खोले थे वो भी नहीं चले और पुराने संस्तान से स्टाफ को उठा करके नए में लगा दिया। तो वो दोनों ही इंस्ट्यूशन्स वे ठप हो गए, अब सरकार जब प्रेजिएंट गवर्मेंट आई है, उसके जिम्मेवारी है, जो स्कूल्स हैं, हेल्थ इंस्ट्यूशन्स हैं या और दफ्तर है, वो सुचारू रूप से चले ताकि लोगों को सुविदा पराप्त हो अब लोगों को देखते हो रही थी, और सबसे बड़ी बात है कि जो ये इंस्ट्यूशन्स खोले गए थे आखरी छे वीने में, ये नौसो के करीब थे और इनका जो खर्चा सरकार के ओपर होना था लगए, पांच हजार क्रोण रूपे साला ना है, आज सरकार का जो है वो है, सिक्स पे कमिशन का वो देना है, डी ए है, एच आर टी सी की बसों जो भाजपा के नेताओं के रैली में इस्तेमाल की गई है, पंदरा क्रोण रूपे की देंदारी वो सरकार को देना है, बहुत सारी देंदारी है, पिछली सरकार की, और सारे डिसीजन जो राजनीती का अधार पे पिछली सरकार ने किये गे, तो उनको रिव्यू किया गे, कैंसल किये गे, और अगर कोई जन हित में कोई ऐसा संस्ता होंगे, जो पैरामीटर पे ठीक बैठते होंगे, और लोगों के मांग होगे, आने वाले समय वो दुबारा से खोले जा सकते हैं. 35372 पर कॉल करें या अपना बायो डाटा इमेल करें.